अब आप मुझे Unacademy पर भी follow कर सकते हो इसके लिए आपको Unacademy Learning एप Google Play Store से डाउनलोड करना पड़ेगा अगर आपके पास पहले से Unacademy Learning एप है तो आप इसके सर्च सेक्षन में जाकर मनीश पारिक सर्च कीजिए आपको रजस्तान करन्ट अफेर के important वीडियो सिरीज यहाँ पर मिलेगा Unacademy भारत का सबसे बड़ा largest learning एप है तो आप इस application पर जाकर ज़्यदा पाइदा उठाएं नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मनीश स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पर आज हम Sports Current Affair Part 3 देखेंगे अभी तक दो पार्ट आ चुके हैं उनमें हमने FIFA से सम्मंदित Commonwealth से सम्मंदित सवालों को डिसकस किया है तो आप उनको भी जरूर देखें और इस वीडियो की भी पूरा देखें इसके साथ में आप मुझे अनकेडमी के लर्णिंग एप्लिकेशन पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है वहाँ पर आपको रदस्तान करन्ट अफेर के महत्रपूर्ण सवाल पिलेंगे तो चलिए शुरूवात करत पुछे जा सकते हैं तो इसका प्रसा सक है बी सी सी आई और इसकी जो टाइटल स्पोंसर्शिप किसको दी गई है वो है वीवो जो कि आपने बहुत ही एड में वीवो का नाम देखा होगा अब चलिए बात करते हैं कि जो इंपोर्टेंट सवाल और बनते हैं उनके बारे मे तो आई पिल का सबसे इंपोर्टेंट सवाल तो यही है कि इसका विजयता कौन है तो इसका विजयता है चेन्नी सूपर किंग और इनके कप्तान है मैंदर सिंग दोनी अब बात करते हैं कि फाइनल मेच के बारे में तो फाइनल मेच खेला गया था चेन्नी सूपर किंग और सन्राइजर हैदराबाद के बीच में और ये मेच हुआ था मुम्बई में इस मेच में चैन्नी सुपर किंग ने सन्राइजर हैदराबाद को 8 विकेट से हराया और IPL 2018 का किताब अपने नाम कर लिया चैन्नी सुपर किंग ने अभी तक 3 IPL जीते हैं और इसके साथ में ये IPL जीते ही इसने मुम्बई इंडियन्स के रिकॉर्ड की बराबरी भी कर ली इसका मतलब मुम्बई इंडियन्स भी अभी तक 3 बार IPL जीत चुका है तो ऐसे सवाल भी आपको पूछे जा सकते हैं कि इसनी सुपर किंग ने अभी तक कितना IPL जीत चुका है वो है 3 और मुम्बई इंडियन्स भी 3 इसके बाद में कुछ महतुपोन जो पूरुषकार मिलते हैं उनके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए तो पहला इंपोर्टेंट पूरुषकार है औरेंज कप तो औरेंज कप किसको मिलता है औरेंज कप उसको मिलता है जो IPL में सरवाधिक रन बनाता है और सरवाधिक रन बनाएते केन विलियम्स जिसको केन विलियम्सन भी कही जगे केन विलियम्सन भी लिखावा है और यह है सन्राइजर हेदराबाद के खिलाडी और इन्होंने टोटल 735 रन बनाईते पूरे IPL में तो यह इसे सवाल भी पूछी जाते हैं उसके बाद में है परपल केप यह हो गया सरवादिक ग्रन का तो यह होगा सरवादिक विकेट का यानि जो खिलाडी सरवादिक विके और इन्होंने पूरे IPL में 24 फिकेट लिए तो यह रहा पूरा IPL का सारंस इनसे आपसे सवाल जरूर पूछे जाएंगे आप जितने भी आगामी एक्जाम दोंगे आगे बढ़ता है सवाल नंबर 2 पर वो है गोल्डन शू आवाड अगर आपने मेरा फिफा वाला वीडिय देखा होगा तो वहाँ पर आपको एक अवाड दिखेगा गोल्डन बूट अवाड तो दोनों ही बस शू और बूट का फरक है भाकी काफी मिलता दूलता नाम है तो आपको कन्फ्यूज नहीं होना है और यह अवाड मिलता है जो सबसे ज़्यादा गोल करता है यूरोपीन मैसी ने सबसे ज़्यादा गोल किये थे यूरोपीन लीग में तो इनको यह अवाड दिया गया और यह अवाड मिलता है फुटबॉल में कई बार सवाल ऐसे भी पूछ ले जाता है कि गोल्डन शू अवाड का समन्द किस खेल से है तो वह है फुटबॉल से यूरोपीन ली होती है उनमें अंकों के आदार पर यह अवाड दिया जाता है और सबसे ज़्यादा बनें लियोनल मैसी के आपको पता है लियोनल मैसी एक बहुती फेमस की लाड़ी है अर्जेंटिना के स्टार फुटबॉलर है और बारसिलोना टीम से यह खेलते हैं आगे बढ़ते हैं लेवल की प्रत्योगीता है और अजस्तान में इसका आयुजन हो रहा है तो ऐसे सवाल भी आपसे पूछे जा सकते हैं उसके बाद में आता है कि इसके विजयता कोन है तो इसके विजयता है वो है हरियाना आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर चार यह है जिमनास्टिक प्ध कौन सी इस पर्दा में जीता है तो यह पर्दा का नाम है महिला वोल्ट स्वार तो कई वार से सवाल भी पूचे जा सकते हैं कि अरूना बुदा रेडि ने किस में यह पदग जीता है तो यह जिमनास्टिक कौन सा प्ध कि कौन सा प्ध जीता है Thomas Cup किस ने जीता तो Thomas Cup जीतने वाला जो टीम है उसका नाम है चीन और ये दस्वी बार चीन ने जीता है जो फाइनल मेच हुआ था वो होता चीन और जापान के बीच में जापान को हरा दिया गया अब आगे इसी वीडियो लेक्चेर में आप उबेर कप के बारे में भी पढ़ोगे तो उबेर कप और थामसकप ये सवाल भी कई वार पूछे गए है कि Thomas Cup है उसका किस ख्यल से है तो थामसकप का समब्नद भी बैंट्विंटन से है आगे अपन उबेर कप के बारे में भी पढ़ेंगे तो Uber Cup का भी संबंद Badminton से है जो Thomas Cup होता है वो पुरुष्टों के लिए Badminton परत्यों किता होती है जबकि Uber Cup होता है वो महिलाओं के लिए Badminton परत्यों किता होती है आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर 6 पर ये है Australia Open 2018 का विनर कौन है तो कई बार सवाल ये भी बनता है कि Australia Open किस खेल से संबंदित है वो है Tennis से संबंदित और इस खेल के अगर विजयता की बात करें तो बहुत सारे विजयता होता है यूगल में, सिंगल में तो Open के उल सिंगल के देखेंगे ज़्यादा मेतुपून है और इनी के ज़्यादा चांसेज आने के बनते है तो पुरुष वर का किताब मिलाता रोजर फेडरर को जो की स्विजर लेन के किलारी है और महिला वर का अगर किताब बुछ है तो ये मिलाता केरोलीन वोजनिया की जो की डेनमार के है नाम थोड़े से कठीन जरूर है लेकिन आप लिखने के इनको याद करें थाकि आपको थोड़ा सा ही इनका नाम याद हो जाए उसके बाद में बात करते हैं फ्रेंच ओपन की तो फ्रेंच ओपन 2018 जो की मई जून में होता है और इनमें जो पुरुष एकल का किताब मिला था वो है राफियल नाडाल और महिला एकल का किताब है वो मिला था सिमोना हलेप जो की रोमानिया की खिलाड़ी है आपने देखा होगा कि ऐसे ओस्टेलियन ओपन फ्रेंच ओपन यूएस ओपन तो इनके बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी दे देता हूँ पूरे सालबर में ऐसे चार ग्रेंड स्लेम होते हैं ठीक है चार ग्रेंड स्लेम पूरे सालबर में होते हैं पहले का नाम है औस्टेलिया ओपन दूसरे का नाम है फ्रेंच ओपन तीसरे का नाम है Wimb London Open और चोते का नाम है US Open ठीक है ये पूरे साल बर में इनका आईविजन होता है दो आईविजन हो चुके हैं तीसरा और चोता भी आगे हो जाएंगे तो इनके बारे में आप ज़रूर ध्यान में रखें इनको जो आईविजित करवाती है इनका नाम है ITF यानि International Tennis Federation और चारो के चारो गेम संबन्द है टेनिस से संबन्दित ये गेम है आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर आठ पे दूनिया के दूसरे सबसे कम उम्र के ग्रेंड मास्टर बनने की उपलब्दी किसने हासिल की है तो देखो बहुत ही बड़ी उपलब्दी है तो ये उपलब्दी हसिल करने वाले हैं प्रगना नंद ठीक है और इनकी आयू की बात करें तो ये केवल 12 वर्ष दश्मा के ये देख लो कि इतनी कम उम्र में ये उन्होंने किताब हासिल कर रहा है और ये किताब किस परतियोगिता में असिल करा है तो उस परतियोगिता का नाम है सत्रंज परतियोगिता तो आप परतियोगिताओं के नाम भी जरूर ज्यान में लखें कि कई बार परतियोगिता से संब्दी डारेक्ट सवाल पूछ लिया जाते है आगे बढ़ते हैं सवाल नमबर 9 पर सब जूनियर नेशनल वॉलीबोल चेंपियनशिप का विजयता कौन है तो इसका विजयता राजस्तान है इसलिए राजस्तान के करनेट अफेर में इस सवाल पूछा जा सकता है दूसरा important सवाल इसलिए भी मनता है क्योंकि इसका आईजन हुआ था जून जून जूर विजो की राजस्तान में यांए इसका आईजन भी राजस्तान में हुआ था और जीता भी राजस्तान में अगर फाइनल मेच की बात करें तो राजस्तान का मेच हुआ था आंधर परदीश से जिसमें आंधर परदीश को हरा दिया गया और इस चेंपियंशिप का विनर बन गया राजस्तान आगे तीन बहुत ही important सवाल है और बहुत ही motivation से संब्दित सवाल है जो कि आपको बताएंगे कि बारत में लोग क्या क्या कर रहे हैं तो अगला सवाल है दस्वा, वो है, ओशन सेवनच चेलेंज को पूरा करने वाला पहले भारती है कोई है, तो वो है रोहन मोरे, अब आपको मैं बिपताता हूँ कि ऑशन सेवनच होता क्या है, जैसा कि नाम में लिखा हूँ है के यानि इसमें 7 समूंदर से सम्मंदित ये कोई game है वो शमूंदर में की जाती है 13 की मतलब यह कुछ 13 की से सम्मंदित game हो गया ओसन 7 चैलेंज को आप पानी का mehrhatan भी कह सकते हैं जैसे皿 मेhrhatan दोड होती है बहुत लबी दोड़ होती है वेसे ओशन सेवन चेलेंज को आप पानी में होने वाली मेरा तिन भी के सकते हो अब बात करें ये चेलेंज किया है तो इस सेलेंज में आपको जो साथ समुद्र है दुनिया के ठीक है उनको पार करना होता है तो इस Ocean 7 Challenge में साथ समुद्री चैनल होते हैं आपको पता है कि समुद्र कितना तेर में कितना खतरनाक है उनको ये पार करने वाले पहले भारती बने उनका नाम है रोहन मोरे जो की पूने के निवासी है अब आपको बताता हूँ कि दुनिया में ऐसे कितने व्यक्ति है जिन्नों ने ये Challenge पार किया है तो अभी तक दुनिया में 9 व्यक्ति ही ऐसे हैं जिन्नों ने ये Challenge पार किया है सबसे कम उम्र में अरब शागर में 47 किलोमेटर की दूरी तेक करने का रिकोर्ड किसने बनाया देखिए पहले तो 47 किलोमेटर चलना भी बहुत बड़ी बात है वो भी अरब शागर में तो ऐसा करने वाले जो है उनका नाम है गोरवी ये है अपने उद्यपूर की लड़की है और इसकी आईव की बात करें तो मात्र 14 साल की उमर में अरब सागर जैसे में 53 के वो भी 47 किलोमेटर इन्होंने 13 की किये है और ये एक रिकोर्ड अलगी रिकोर्ड इन्होंने अपने नाम बनाया है इन्होंने जूहू बीज से लिके गे डेटवे उप इंडिया इनके बीज की दूरी है 47 किलमेटर उस दूरी को मात्र 9 गंटे 22 मिनट और 35 सेगंड में पार किया है जो की बहुत ही बड़ी उपलब्दी है जब इन्होंने 13 की शुरू की थी तो उनके स्थार्टिंग में तो कुछ डॉल्फिन मसली होती वो इनके पैरलल में चल रही थी इसके बाद में बहुत सारा कत्रा भी था मसलियां भी होती है शमुदर में और मसलियों को पकड़ने वाली जाली भी होती है तो इन सबसे इनका सरीर पूरा लगबग पूरा सरीर चिल गया था और बहुत ही बड़ा रिकोर्ड बनाया और ये पूरे राजस्तान के लिए एक गौरू की बात अगर इसको आप कीजिये इस चेनल को ज1 जदा से जदा सबस्क्राइब कीजिये ताकि आने वाले वीडियो के बारे में सबसे पहले आपको अपडेट मिल सके झाल